हाई फ्रेंज आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी डेकुरेटिव दिया स्टैंड जिसके लिए आपको डिस्पोजल प्लास्टिक स्पून लेना है और कोई भी कलर का नेल पेंट लेना है और इसके टॉप एंड पे हम नेल पेंट से कलर करेंगे स्पून को जैसेगी मैं आप इसको आपको अच्छे से नेल पेंट से कवर करना है पूरे एंड पर इस तरह से यह नेलपेंट से आपको कवर करना है इसे तरह से आपको काफी सारए स्वूस लेने हैं जिसके बात आपको इसकी ये पीछे की स्टिक जो है वो कट कर देनी है आपको सिर्फ टॉप का लेना है और ये विली स्टिक कट कर देनी है जिसके बाद हमें कुछ इस तरह से स्पूंस रेडी हो जाएंगे कलर करके आप कोई भी कलर का नेल पिन यूज कर सकते हैं और स्पूंस के टॉप एंड पे कर सकते हैं या फिर आप कलर स्पूंस भी ले सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं उसके बाद मैंने ये राउन ग्लिटर शेप कार्ट बोर्ड लिया है यह लेंगे हम इसके बैक साइड पे हमें फैविक्विक या फैविकॉल पेस्ट करना है तो मैं टूथ्पिक के एंड से फैविक्विक पेस्ट कर रहे हूँ तो यह देखिए फ्रेंस इसके बिलकुल कॉर्णर प्रेंस आपको अच्छे से पेस्ट करना है ताकि हमारे स्पूंस जो है इस पेस्ट हो जाए है इस पेस्ट हो जाए है आपको चारो कॉर्णर पे लगाना है इसको यह देखिए यह हमने लगा लिया इसके बाद आपको यह एक-एक करके स्पून लेना है और हम इसको इसके नीचे एंड पे प्लेस करेंगे इसको एक साइट से होल करके रखना है और ऐसे हमें बाकी के भी प्लेस करने है इसके नीचे आपको एक फ्लावर की शेप में इनको लगाते जाना है ऐसे ही मैं बाकी के भी स्पून जो है इस पे लगा दूँगी यह देखिए फ्रेंट्स मैंने यह सारे लिस ऐसे सेट कर ली है उसके बाद आपको बाकी की लिस अराम से आप दो मिनिट रुकने के बाद यह लगाएं ताकि वह पहले वाली अच्छे से पेस्ट हो जाएं यह देखिए इसको बहुत ही केरफुली लगाना है हमारे को इस तर इस से तो यह देखिए फ्रेंट्स यह सारी लीव्स हमने ऐसे सेट कर दिया है और यह फ्लाइट की शेप में आगया है उसके बाद हमें थर्मकॉल बाल्स लीनी है मैंने यह पिवाइट कलर के ज़्यादर ली हैं वाल्स जो आप फेविकॉल की हेल्प से हर थर्मकॉल आपको फैविक विक या फैविकोल लगाना है और हम एक एक स्पून पर ऐसे पेस्ट करेंगे देखिए ऐसी ही आपको बाकी की भी लगाने है देखिए ऐसे ही आपको अल्टेनिटिव स्पून पर लगाना है अब इसमें कोई सी भी कला का थमकॉल बॉल्स यूज़ कर सकते हैं बट इस पर वाइट लिया है मैंने और यह एजिली इसके उपर पेस्ट हो जाएगा इस तरह से आपको यह लगाने है तो यह मैंने लगा दिया इसके बार हम इसके उपर अपना दिया ब्लो करेंगे इसके बाद आप अपना दिया इसक्यूप पर प्लेस करें और यह कितना सुंदर लग रहा है इस डेकुरेटिव आइटम आप जुरूर ट्राय करें आई होप आपको यह पसंद आई होगी प्लीज लाइक कमेंट सब्सक्राइब और शेयर करें करें